असलाम अलेकुम फ्रेंड्स लाइकेदा रेसेपी में आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे चीज वाले आलो पराटा कुछ नए अंदाज में आईए ये किस तरीके से बनाते हैं हम देखेंगे पराटी के लिए मैंने दो अलू उबाल कर ली हूँ इसे मैं हातों से मैश कर लूगी अलू अच्छे से मैश हो चुके हैं अभी मैं इसमें दालूँगी एक कप मैदे का आटा एक कप गेवू का आटा दो बारिक कटीवी हरी मिर्ची आधा चम्मच जीराव एक चम्मच कुटीवी लाल मिर्ची एक चम्मच कसूरी मिती आधा चम्मच गरम मसला पाउडर बारिक कटीवी कुटमी नमक स्वाथ के हिसाब से और इसमें मैं दालूँगी थोड़ा सा दूद अभी मैं आटे को गून लूँगी इसमें मैं और थोड़ा सा दूद एट कर लूँगी आटे में हमें पानी दाल कर नहीं गूंद रहे दूद से हम आटा गूंदेंगे आटा गूंद कर हो चुका है अभी मैं इसमें थोड़ा सा तेल दाल कर आटे में पुरे चारों तरफ मिला के इसको पांच मिनट के लिए रख दूँगी पराटे के अंदर भरने के लिए मैंने तीन कीव अमूल चीज लिए हूँ आप अपने पसंद से कोई भी चीज ले सकते हैं अभी मैं इसमें दालूँगी एक चमच, कुटीवी, लाल मिर्च इसको अच्छे से मिक्स कर लोगी यह अच्छे से मिक्स हो चुका है आटे को रख कर पांच मिनट हो चुके हैं अब हम इसे मसल लेंगे अभी हम इसके पेड़े बना लेंगे इसे साइस के हम सारे पेड़े बना लेंगे सारे पेड़े हमारे बना कर हो चुके हैं अभी हम इसे बेल लेंगे सबसे पहले तक्ते पे मैं सुपा आटा दालूँगी फिर उसके उपर पेड़ा रखूँगी अभी इसे हम बेल लेंगे देखे मैंने इतने ताइस का बेली हूँ अभी मैं इसके अंदर भरूँगी चीज अभी मैं इसका फिर से पेड़ा बनौँगी इस तरीके से अभी इसको मैं ऐसे राउंड कर लूँगी और ऐसे दबा दूँगी अभी मैं इसे बेल लूँगी हलके हातों से और उपर थोड़ा से सूखा आटा लगाऊँगी और फिर बेलूँगी हलके हातों से हमें बेलना है देखिए हमारा पराठा बेल करो चुका है मैंने जाड़ा ही बेली हूँ हमें ज्यादा पतला नहीं बेलना है प्राय के गरम हो चुका है अभी हम पराटे को सेक लेंगे पराटे को आब हम पलट लेंगे और नीचे भी ब्राउन होने तक के हम पकाएंगे अभी इसके उपर मैं बटर दालूँगी अभी मैं इसको फिल से पलटा कर सेक लेंगी अभी इसके में दूसरे साइट में बटर लगा हुगी देखे माशालना कितने अच्छे हैं हमारे पराटे सोफूग रहे हैं अभी दुबारा से में इसे पल्टा हुगी पराटा पक चुका है अभी में इसे प्लेट में निकाल लोगी इसी तरह हम सारे पराटे बना कर सेख लेंगे माशालला चीज आलू पराटा बनकर तयार हो चुका है वीडियो पसंद आए तो शेर कीजे लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और कमेंट में ज़रूर बतना चीज आलू पराटा कैसे बना अल्ला हफीज